Myself Doctor Mamta Sharma, Associate Professor Political Science, Government College Behror. विद्यार्थियों, हम बीए थर्ड ईयर के सेकंड पेपर इंटरनेशनल रिलेशंस के अंतर्गत नॉन अलाइनमेंट्स को समझ रहे हैं। आज का वीडियो भी उसी कंटिन्यूटी में होगा। पूर्व के वीडियो में हमने गुटनिरपेक्ष आंदोलन क्या है, उसके मीनिंग्स को समझा, उनके बारे में कौन-कौन से सम्मेलन हुए उनके बारे में बात की और उसी के अंतर्गत उनके अचीवमेंट्स की बात करी कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन के क्या-क्या अचीवमेंट्स हैं, उनकी कमजोरियों की बात की, फेलियर्स की बात करी। और आज के हम इस वीडियो में उसी कंटिन्यूटी में challenges of non alignments pressures के बारे में बात करेंगे। पूर्व के वीडियो में जब गुटनिरपेक्ष आंदोलन के प्रभाव की बात कर रहे थे तो क्रिटिक्स ने बहुत सारे एस्पेक्ट्स को लेकर उनकी आलोचना की, लेकिन इन Challenges के अंतर्गत हम आज बहुत सारे इश्यूज़ को लेंगे कि किस तरह से गुटनिरपेक्ष आंदोलन का प्रभाव बढ़ता जा रहा है। इसके अंतर्गत हम बताएंगे कि जब प्रथम बेलग्रेड सम्मेलन में केवल आपको पूर्व के वीडियो में भी बताया गया था कि 25 देशों ने भाग लिया था, जिसमें से थाईलैंड, कुछ अपन देशों की बात करें, थाईलैंड थे, हेटी थे, सेंट किट्स थे, पापुआ थे आदि को पूर्ण सदस्य बनाए जाने से अब निर्गुट आंदोलन आंदोलन के सदस्यों की संख्या 118 हो गई, अर्थात 118 हो गई। आज गुटनिरपेक्ष आंदोलन संयुक्त राष्ट्र संघ के दो तिहाई सदस्यों और मानव जाति के आधे सदस्यों और चार महाद्वीपों एशिया, अफ्रीका, यूरोप और लैटिन अमेरिका का प्रतिनिधित्व करता है। फिर भी आज इन्हें अनेक चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके अंतर्गत हम निम्न चुनौतियों की बात करेंगे। Firstly we talk about the सैनिक दबाव। महाशक्तियाँ चूँकि गुटनिरपेक्ष देशों पर सैनिक दबाव डालती रहती है और अपने प्रभाव क्षेत्र का विस्तार करने के लिए महाशक्तियाँ गुटनिरपेक्ष नीति अपनाने वाले देशों को अपने सैनिक संगठनों के माध्यम से घेरने का प्रयास करती है और भारत जैसे गुटनिरपेक्ष देश के विरुद्ध अमेरिका ने पाकिस्तान को सैनिक सहायता दी। इस प्रकार हिंद महासागर में महाशक्तियों की सक्रिय गतिविधियां इस क्षेत्र के गुटनिरपेक्ष देशों पर दबाव डालने की चेष्टा कर रही है। सेकेंडली, गुटनिरपेक्ष देशों में पारस्परिक तनाव एवं वैमनस्य। गुटनिरपेक्ष देश पर्याप्त रूप से संगठित नहीं है, उनमें तनाव और वैमनस्य बढ़ते जा रहे हैं। उदाहरण के लिए भारत और बांग्लादेश दोनों ही गुटनिरपेक्षता के समर्थक हैं, किंतु कोलंबो शिखर सम्मेलन में बांग्लादेश ने भारत के साथ गंगा के पानी के बंटवारे के प्रश्न को उठाकर दुनिया के सामने अपने आपसी तनाव का को बताने का प्रयास किया।
थर्डली, आर्थिक पिछड़ेपन की अगर हम बात करते हैं तो आर्थिक दृष्टि से गुटनिरपेक्ष देश पिछड़े हुए हैं और अपने आर्थिक विकास के लिए इन देशों की महाशक्तियों पर निर्भर रहना पड़ता है। और ये महाशक्तियाँ आर्थिक लालच देकर इन छोटे और कमज़ोर गुटनिरपेक्ष देशों का शोषण करती है। फोर्थली, हमने देखा गुटनिरपेक्ष देशों में अस्थिरता उत्पन्न करना। चूँकि महाशक्तियाँ गुटनिरपेक्ष देशों के में हस्तक्षेप करती रहती है और अपने गुप्तचरों के माध्यम से अस्थिरता लाने का प्रयास करती है। क्यूबा जैसे गुटनिरपेक्ष देश में अमेरिका ने सीआईए के माध्यम से फिदेल कास्त्रो सरकार को गिराने की बार बार कोशिश की थी। फिफ्थली, हम देखते हैं यह एक नैतिक आंदोलन है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन नैतिक अपील सा लगता है। यह मानवता की रक्षा की आवाज़ बुलंद कर सकता है, किंतु शस्त्रों द्वारा शांति स्थापित नहीं कर सकता और आक्रमणों का प्रतिरोध भी यह नहीं कर सकता। अतः गुटनिरपेक्ष आंदोलन अफगानिस्तान में सोवियत संघ के हस्तक्षेप की प्रत्यक्ष आलोचना भी नहीं कर सका। सिक्सली, इसमें हम देखते हैं कि गुट सापेक्ष राष्ट्रों की बढ़ती जनसंख्या। अब तो चाइना को भी आंदोलन में पर्यवेक्षक का दर्जा दे दिया गया है और ऐसी स्थिति में जबकि सुरक्षा परिषद का एक स्थायी सदस्य इस आंदोलन में रहेगा और पाकिस्तान, ईरान, फिलीपींस और रियो संधि जैसे सैनिक गठबंधनों वाले देश में भी भी इसके अंतर्गत आते हैं। यदि गुटनिरपेक्षता की स्पष्ट परिभाषा नहीं की नहीं की गई और सदस्यता के लिए कोई भी योग्यता निश्चित नहीं की गई तो ऐसे प्रश्नों का उत्तर देना कठिन होता जाएगा और कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि चाइना भी इसका सदस्य शीघ्र ही बन जाए। इस तरह से हम देखते हैं कि इस तरह की चुनौतियाँ गुटनिरपेक्ष आंदोलन की की देखने को मिलती है। तत्पश्चात हम देखेंगे गुटनिरपेक्षता की dynamism and new trend, the non alignment dynamism and new trends, कि इसकी गतिशीलता और नूतन प्रवृत्तियों के अंतर्गत हम किन किन बातों को शामिल करेंगे। गुटनिरपेक्षता की नीति समय के साथ अधिकाधिक सक्रिय हुई, गतिशील बनी और व्यावहारिक बनती जा रही है। प्रारंभ में इस नीति में नैतिकता और आदर्शवाद का पुट अधिक था, लेकिन <coughs> गुटनिरपेक्ष देश अब यह अच्छी तरह समझने लग गए थे कि कोई भी नीति तभी सार्थक होती है जबकि यथार्थवाद के धरातल पर इसे उतारा जाए। अतः गुटनिरपेक्षता की गतिशीलता के अंतर्गत हम निम्न बातों को शामिल करते हैं। सबसे पहले आज फर्स्टली कि आज की गुटनिरपेक्षता अपने पुराने स्वरूप से इसलिए भिन्न और गतिशील है कि अब गुटनिरपेक्षता के अंतर्गत यह बात संभव मानी जाने लगी है कि यदि किसी गुटनिरपेक्ष राष्ट्र में सोवियत संघ, चाइना अथवा अमेरिका के साथ विशेष संबंध हो और यदि फिर भी वह राष्ट्र स्वतंत्र विदेश नीति का अनुसरण करता हो तो उसे गुटनिरपेक्ष माना जाएगा।
सेकेंडली उन्होंने बात की है कि ऐसी स्थिति उत्पन्न होती जा रही है कि सैनिक गुट से अलग रहना गुटनिरपेक्षता का अनिवार्य तत्व नहीं है। लैटिन अमेरिका के अनेक देश और रियो संधि के सदस्य होने के बावजूद भी गुटनिरपेक्ष कहलाते हैं। थर्डली हमने देखा आजकल गुटनिरपेक्ष आंदोलन नव उपनिवेशवादी प्रवृत्तियों का पर्दाफाश करने में लगे हुए हैं। एंड फोर्थली हमने देखा है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन एक राजनीतिक आंदोलन से आर्थिक आंदोलन का रूप धारण करता जा रहा है और गुटनिरपेक्ष राष्ट्र नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की मांग कर रहे हैं। इस तरह से गुटनिरपेक्षता गतिशीलता और नूतन प्रवृत्तियों की ओर अग्रसर हो रही है। तत्पश्चात हम देखेंगे the future of Non-alignment and relevancy, कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है उनका क्या भविष्य है और ये कहाँ तक प्रासंगिक है। गुटनिरपेक्षता विश्व राजनीति में राष्ट्रों के लिए एक नए विकल्प के रूप में निश्चय ही स्थायी रूप धारण कर चुकी है। इसने विशेषतः राष्ट्रीय समाज के छोटे-छोटे और अपेक्षाकृत कमजोर सदस्यों के संदर्भ में राष्ट्रों की स्वतंत्रता और समता को बनाए रखने में योग दिया है। इसने विश्व के पूर्ण ध्रुवीकरण को रोककर विचारागत शिविरों के विस्तार का और प्रभाव को संयत करके तथा गुटों के अंदर भी स्वतंत्रता की शक्तियों को प्रोत्साहन दिया है और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने में महत्वपूर्ण योगदान इसने इनके द्वारा दिया गया है। आज संयुक्त राष्ट्र संघ के दो तिहाई देश गुटनिरपेक्षता के दायरे में आ चुके हैं और संयुक्त राष्ट्र संघ के विभिन्न मंचों से गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों ने विश्व शांति, उपनिवेशवाद के अंत, परमाणु अस्त्रों पर रोक, निशस्त्रीकरण, हिंद महासागर को शांति क्षेत्र घोषित करना और नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था के निर्माण आदि विषयों पर संगठित रूप से कार्रवाई भी की है और सफलता भी हासिल की है। परंतु फिर भी यहाँ पर यह प्रश्न किया जाता है कि आज गुटनिरपेक्षता का क्या औचित्य रह गया है। अतः गुटनिरपेक्षता की सार्थकता द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शीत युद्ध के वातावरण में तो थी, किंतु पिछले पंद्रह से बीस वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं, जिसके अंतर्गत शीत युद्ध का अंत हो चुका है, सोवियत संघ का विघटन हो चुका है और पूरी यूरोप के देशों में साम्यवाद को भी दफनाया जा चुका है। इस तरह से और जर्मनी का इसके अंतर्गत एकीकरण भी हो चुका है। इस तरह के बहुत सारे है जिसके कारण गुटनिरपेक्षता की औचित्यता बनी हुई है। अतः आज हम निम्न क्षेत्रों में गुटनिरपेक्षता की प्रासंगिकता हमें देखने को नजर आती है, जिसके अंतर्गत हम नंबर वन पे लेंगे नई अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की पुरजोर मांग करना, आणविक निशस्त्रीकरण के लिए दबाव बनाना, दक्षिण दक्षिण सहयोग को प्रोत्साहन देना, एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था में अमेरिकी जो दादागिरी है उसका विरोध करना और नव औपनिवेशिक शोषण का विरोध किया जाना और संयुक्त राष्ट्र संघ के पुनर्गठन के लिए दबाव डालने जैसी बातें इसके अंतर्गत ली गई है। संक्षेप में हम कहेंगे कि विकासशील देशों के बीच आपसी सहयोग बढ़ाने की दिशा में यदि कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन का अस्तित्व अधिक समय तक नहीं रह पाएगा। विशेषकर ऐसे में जबकि शीत युद्ध की समाप्ति के बाद इनके सामने कोई राजनीतिक उद्देश्य नहीं रह गया हो। इस तरह से हम देखते हैं कि गुटनिरपेक्षता क्या क्या फ्यूचर है और क्या इसकी प्रासंगिकता है। अगर हम इसके निष्कर्ष की बात करें तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन ने स्वतंत्र विदेश नीति का सिद्धांत देकर और नवोदित देशों को एक मंच उपलब्ध कराकर सैनिक टकराव की दिशा में संभावित व्यापक रुझान को रोक दिया है और शीत युद्ध का तनाव कम करने एवं शांति स्थापना की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। उन्होंने आपसी विचार विमर्श द्वारा समझा बुझाकर जोरदार प्रचार करके आंदोलन ने उपनिवेशवाद के उन्मूलन की प्रक्रिया को भी गति प्रदान की है। 1960 के बाद यह महसूस किया गया है कि राजनीतिक उपनिवेशवाद का तो उन्मूलन हो रहा है, लेकिन नव स्वाधीन राष्ट्र आर्थिक दृष्टि से बहुत कमज़ोर है और औद्योगिक देशों पर ही निर्भर है, जिनसे लगता है कि निर्धन देशों पर धनी देशों का बहुत अधिक आधिपत्य रहा है। अतः नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था स्थापित करने की मांग की जाने लिए मांग की जाने लगी। अब अंतर्राष्ट्रीय चिंता के विषय, आर्थिक समस्या और पर्यावरण प्रदूषण रोकने की समस्या रह गई है। इस तरह से हम देखेंगे कि प्रासंगिक बने रहने के बावजूद गुटनिरपेक्ष आंदोलन अपने महत्व और प्रभावी होने की क्षमता को धीरे धीरे खोता जा रहा है, जिसे भविष्य के लिए शुभ संकेत नहीं माना जा सकता। अतः शिखर संकलन को अब पहले की तरह गंभीरता से नहीं लिया जा रहा है। इसकी पुष्टि इस तथ्य से होती है कि कार्टाजेना सम्मेलन में केवल 43 राष्ट्रों के शासनाध्यक्ष ही शामिल हुए थे। लेकिन गुट निरपेक्ष आंदोलन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एक अंत में ये कहेंगे एक स्थायी तत्व है और राष्ट्रों के अस्तित्व की भांति इसका अस्तित्व और प्रासंगिक निरंतरता इसकी बनी रहेगी। इसका मूल कारण यह है कि गुटनिरपेक्षता का संबंध विकासशील राष्ट्रों की स्वतंत्रता, उनकी अक्षुण्णता बनाए रखने की आवश्यकता और विकास से है, न कि शीत युद्ध या उसकी समाप्ति अथवा गुटबंधता। संक्षेप में हम कहेंगे कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन का संभव मुख्यतः पाँच डी से रहा है डिकोलोनिज्म, डेवलपमेंट, डेटान, डिसआर्मामेंट और डेमोक्रेटाइजेशन।
इस तरह से और अशांत और अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित विश्व में ये एक सेफ्टी वॉल्व की तरह कार्य करेगा, एक सुरक्षा नली के रूप में कार्य करेगा। इस तरह से हम देखते हैं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में इनका महत्वपूर्ण रोल है और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को बनाए रखने में और देश के सह अस्तित्व को बनाए रखने में गुटनिरपेक्ष का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इस तरह से हम देखेंगे कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन के क्या उद्देश्य रहे हैं, क्या इसकी विशेषताएं रही हैं और आज के संदर्भ में इसकी क्या प्रासंगिकता है। आज के वीडियो में हम इतना ही देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक को लेंगे। धन्यवाद।